तो आज हम इस वीडियो में बीम के बारे में जानेंगे, यह बीम जो होता है, इसका स्पेसिंग कैसे चेक करेंगे, इसका लेंज कैसे चेक करेंगे, बीम में क्या-क्या चीज़ी चेक करनी होती है, वो सब चीज़ के बारे में आज हम जानेंगे, जब भी बीम को कंस्ट्रक् जो 사ائ्ट इंजिनियर होता है वह क्या-क्या चीज चेक करता है और यह फ्रेशर के लिए बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है तो वीडियो को लाफ सक देखें और जबू देखें कि क्या-क्या चीज है कैसे चेक की जाती है तो सबसे पहले हम इस तीज में डेख बीम में डेखेंगे, इसका जो बीम का लेंथ है, वो आपके ड्रोइंग के अकॉर्डिंग, यह प्रॉपर है या ने, उसे चेप करने के लिए सिधा हम एक टेप लेंगे, और इस टेप से, जो हमारा कॉप बार है, वो देखेंगे कि इस लेंग के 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 हम लोग चेक करेंगे, देखेंगे और एक बार में हम लोग कम पे कम 5 अस्टिरेप्स को चेक करेंगे, 1, 2, 3, 4, and 5, 5 अस्टिरेप्स को चब लेंगे, तो आप पर हमारा 200 के अक्वाडिंग, 1 meter यानि की 1000 mm प्रापर होना चाहिए, उके, इस तरह से आप अस्टिरेप्स को चेक करेंगे, और जो बीम हमारा, इस बीम का जो ये अस्टिरेप्स है, ये अस्टिरेप्स प्रापर परिके से fit है किने बैठ हो आपने, वो हम लोग चेक करेंगे, जब हम लोग ये टाइ करते हैं, तो ये टाइ को हिला कर चेक करेंगे, ये टाइट है यानि, उसके बाद ये स्टिरेप्स का जो हुग है, इस से हम लोग और बीम होना चाहिए, मतलब ये alternate direction में होना चाहिए, और जब हम लोग ये टाइ करेंगे, तो इसका जो टाइ होगा, उसमें हम लोग crown टाइ use करेंगे top बार में, ये जो हमारा hook होता है, स्टिरेप्स का, स्टिरेप्स का hook, डिपेंड करता है कि कितना डिगरी bend किया हुआ है, अगर ये 155 डिगरी bend किया हुआ है, तो ये हमारा 12D होगा, जो कि 96 होना चाहिए, कितना 12D याने की याने की यह हमारा जो स्टीरफ है उसका डाइमेटर है 8 और यह 12D होना की तो 12 इंटो D याने की 12 इंटो 8 तो कितना आता है 96 तो यह जो हमारा हुक है यहाँ पर तो हमें जो चेक करेंगे यह प्रॉपर है या नहीं है उसका लेंट उसके बाद बीम को हम लग देफ्ट चेक करेंगे तो इस परकार से नहीं चेक करेंगे जो हमारा टॉप बार है तो इसका जो है इस तरह से कभी भी चेक नहीं करना है जब हम चेक करेंगे तो अस्टीरफ को जोँग को चिक करना है, है हमारा इसका ब्रेथ हाँगा जो इस ड्रोएंग के चीप पर हाइगा है त्रीहंड़ेट और इसका जोड़ेथ हम लोग चेप करेंगे जब देथ चेप करेंगे तो यह भी अश्टिवस को ले कर यह हमारा found है इसका according तो इस तरह से हम लोग इसका depth और breath को check करते हैं किसी भी beam का और जो श्टिवस को tie करते हैं उसी अक्स हम check करेंगे कि यह जो vertical position जो इसका होता है श्टिवस का वो proper hackiness वो हम इस चेप करने के लिए plumber को use करेंगे यहाँ ते हम इस तरह से plumber लगाएंगे और वो check कि यह vertical है या नहीं है उसके बाद जो हमारे यह beam है beam का जो top bar या bottom bar का जो side में length हमें प्रवाइड करते हैं L जो बोना होता है इसका length किस प्रकार से check करेंगे यह जो length है इसका भी length का check करने का जो तरीका है वो क्या होगा 2 by 3rd into depth 2 by 3rd into depth depth हमारा कितना था 400 तो 2 by 3rd into 400 2 by 3rd into 400 करेंगे तो हमारा आता है 266 तो यह हमनों check करेंगे कि यह proper 266L है या नहीं है यह देखे लगवाग यह 260 है तो इतना चलेगा तो इतना हमनों का सब कुछ चेक करना होता आप beam में यह जो beam है always आप चेक करें कि जो a spirit से यह हमेशा vertical होना चाहिए इसका tie tight होना चाहिए और length यह सही होना चाहिए और जो हम लोग यहाँ पर lap आती है bottom बार और top बार का जो lap आता है यहाँ पर हम लोग जो tie करेंगे कि यहाँ पर हम लोग a splice tie यूज़ करेंगे और यह tight है कि नहीं वह भी साथ साथ में इसे चेक कर लेंगे हम जो देखेंगे इस beam का जो steel है वो drawing के according प्रवाइड किया गया ने जैसे अगर top बार है तो इस beam में drawing के according इसका 12 mm का डाया होना चीए top bar में और bottom में 16 mm का होना चीए तो आप लेग चेक कर ले 60 mm का डाया और यह 12 mm का डाया अब बात करेंगे हम इसके grade के बारे में जो steel है इस steel का grade क्या दिया गया है वह बिसक यह steel में जो grade होता है यह लिखा होता है अब यहाँ पर देखें जो 16 mm का डाया इस टील है उसका ग्रेड है यहां पर दिया हुआ है 500d 500d उसी प्रकार से जो हमारा 12 mm है उसका ग्रेड है वह भी 500d दिया हुआ है और जो beam है वो इस तरह से प्रपर ख़ड़ाओं का चेक करना है यह straight है या नहीं है A straight note इसका चेक करना बहुत ही जरूरी है तो इन सब चीजों को हम जोग चेक करते है एक साइट पर किसी भी beam में और प्रपर तरीके से चेक करते हैं आप भी जही तरीके से चेक करें ड्रोयम को always prefer करें कि ड्रोयम के according जो हमारा बीम है वो बना है की नहीं बना है इस तरह से आप किसी भी बीम को check कर सकते हैं का शक्रशन स्टाइट पर Thank you for watching this video